हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आपका एक नई वीडियो के अंदर स्वागत है। इस वीडियो में अपन बात करेंगे railway technician एग्जामिनेशन 2024 की। जैसा कि आप सबको पता है कि इससे पहले दो बोर्ड का RTI रिप्लाई आ चुका है, उसमें से पहला बोर्ड है अहमदाबाद और दूसरा बोर्ड है कोलकाता। वैसे में दो और जोन का रिप्लाई कल आया है, पहला है गुवाहाटी और दूसरा है बिलासपुर। तो जल्दी से वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं। सबसे पहले इस RTI की बात करूँ तो ये RTI लगाई गई थी सत्ताईस चार दो हज़ार चौबीस को, जिसमें आरआरबी गुवाहाटी से पूछा गया था how many application received for technician in RRB Guwahati. मतलब सिंपल सा ये पूछा गया था कि technician एग्जामिनेशन के लिए आरआरबी गुवाहाटी से कुल कितने फॉर्म रिसीव हुए हैं, तो जिसका रिप्लाई गुवाहाटी बोर्ड ने दिया कि since examination process is going on desired information can not be provided. मतलब अगर साधारण भाषा में बात करूँ तो आरआरबी गुवाहाटी से इन्फॉर्मेशन देने के लिए साफ साफ मना कर दिया है और कहा है कि जब तक एग्जामिनेशन प्रोसेस चलती है तब तक हम इस बारे में कोई भी जानकारी नहीं दे सकते। वहीं सेकंड बोर्ड की बात करूं तो सेकंड बोर्ड आता है अपना बिलासपुर। बिलासपुर से भी सेम क्वेश्चन पूछा गया, how many application received for C N zero two two zero two four technician in RRB Bilaspur, यानी कि आरआरबी बिलासपुर में technician के लिए कुल कितने फॉर्म रिसीव हुए। इसके रिप्लाई में आरआरबी बिलासपुर ने एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया। जैसे ही हम इस डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हैं तो हमारे सामने कुछ ऐसा डॉक्यूमेंट डाउनलोड होकर आता है। इसमें लिखा गया है कि आरआरबी बिलासपुर में C E N zero two two zero two four के तहत भर्ती संबंधित सभी प्रक्रिया प्रक्रियाधीन है। अतः E N zero two two zero two four के तहत अधिसूचित सभी रिक्त पदों के खिलाफ भर्ती हेतु उम्मीदवारों द्वारा भरे जाने वाले आवेदन पत्र संबंधित डाटा वर्तमान में इस कार्यालय के दस्तावेजों, अभिलेखों और फाइलों में उपलब्ध नहीं है। मतलब इन्होंने भी साफ साफ मना कर दिया है कि हमारे पास इससे संबंधित कोई डाटा नहीं है, हम आपको नहीं बता सकते जब तक एग्जामिनेशन प्रोसेस चलती रहती है। इससे पहले अगर बात करें तो आरआरबी कोलकाता ने कहा था कि वहां से technician के लिए कुल एक लाख चौंसठ हजार दो सौ पंद्रह फॉर्म भरे गए थे। जैसे मैं अगर मैं आरआरबी कोलकाता की वैकेंसीज की बात करूं तो ग्रेड फर्स्ट के लिए 74 वैकेंसीज थी, ग्रेड थर्ड के लिए 432 और टोटल वैकेंसीज थी 506। और वैसे में टोटल फॉर्म फिलअप हुए थे एक लाख चौंसठ हजार दो सौ पंद्रह। तो यहाँ से जो पर सीट कंपटीशन निकल के आ रहा था वो निकल के आ रहा था 324। तो वैसे में आप खुद देख सकते हो कि जैसा कि OFFICIALडाटा है तो यहाँ से पर सीट कंपटीशन 300 के पार कर चुका है। तो सिंपल से अपन बात करें तो सारे बोर्डों की मुंबई, बिलासपुर, कोलकाता, अहमदाबाद, सिकंदराबाद लगभग का कंपटीशन 200 से ज्यादा ही रहने वाला है। वही अगर मैं बात करूं तो सेकंड बोर्ड था अपना अहमदाबाद। अहमदाबाद वालों ने भी बता दिया था कि उनके यहाँ से कितने फॉर्म भरे गए हैं। अहमदाबाद बोर्ड से कुल एक लाख तिरासी हजार पांच सौ तैंतालीस फॉर्म लगे थे, जिनके लिए पर सीट कंपटीशन निकल के आ रहा था 241। तो साधारणतः अगर अपन मान के चले तो नॉर्मली 200 का कंपटीशन तो रहने वाला ही है। वैसे में आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें बता सकते हैं कि नेक्स्ट किस आरआरबी से हमें RTI लगानी है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और ऐसे ही और रेलवे रिलेटेड वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।